हेलो दोस्तों, कैसे हैं? अच्छे ही होंगे। तो आज का वीडियो मेरा दोस्तों थंबनेल देख के आप समझ ही गए होंगे कि मेरे पौधों की Repoting का ये वीडियो है। तो मेरे पुराने पौधों का मैं रिपोर्ट किया।
और आप देख भी सकते हैं कितना अच्छा मौसम हुआ है, बरसात हो रही है और ये मौसम भी सही है Repoting के लिए, मौसम भी अच्छा है क्योंकि धूप तेज नहीं रहेगी तो पौधे को नुकसान नहीं होगा, क्योंकि Repoting करने के बाद पौधों को कुछ दिन कम धूप में रखना चाहिए। ये बरसात भी एक दो दिन के लिए ही है तो अच्छा है। तो वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले यदि आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा बेल आइकन के साथ, जिससे आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। साथ ही मेरे वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो चलिए अब आपको पहले अपने गार्डन में दिखाते हैं, जो कुछ दिन पहले मैंने अपने टंकी में, जो कटी हुई टंकी में पौधे लगाए थे, उनका क्या ग्रोथ है। उसके बाद आपको Repoting करके मैं दिखाता हूँ कौन कौन से पौधों का मैं Repoting करने वाला हूँ। तो आइए चलते हैं, दिखाते हैं।
दोस्तों देखिए, ये मेरा जो नींबू का पेड़ मैंने लगाया था, ये नींबू का पेड़ है। इसी में मैंने देखिए नीचे आप ध्यान से देखिए तो ये छोटे-छोटे आपको जो दिख रहे हैं पौधे, ये हैं चौराई के साग, जो रेड कलर की चौराई होती है उसके साग हैं। तो मैंने इसको इसमें लगा दिया है। तो देखिए ये भी बहुत बढ़िया से ग्रो हो रहा है। और ये जो प्लांट पहले पत्ते नहीं थे, तो देखिए इसमें काफ़ी सारे पत्ते भी आ गए हैं। आइए अब आगे भी दिखाते हैं दूसरे वाले गमले में क्या स्थिति है। तो दो-, दोस्तों देखिए, ये मेरा दूसरा वाला कटा हुआ टंकी का हिस्सा है। मैंने सोचा कि आप लोगों को दिखा दूं कि ग्रो किया कि नहीं ग्रो किया। तो देखिए गेंदे के पौधे कितने बड़े हो गए हैं। साथ में ये जो प्लांट था ये भी काफ़ी अच्छा फैल रहा है। साथ में देखिए सदाबहार में हमारे फूल भी आ गए हैं। ये सफ़ेद कलर का है, बाकी अभी इसमें नहीं आए हैं इन दोनों में। तो ये दोनों काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। साथ में देखिए मेरे गुलाब के प्लांट, आप इसका प्लांट मेरे एलबी के पिक्चरों पे भी देख सकते हैं। तो काफ़ी सुंदर ये सब खिले हुए हैं। अब बात करते हैं जिन पौधों की मुझे Repoting करनी है। तो ये मेरे क्रोटान के पौधे हैं, ये छोटे गमले में हैं, तो इसको मुझे ब-, बड़े गमले में ट्रांसफ़र करना है। साथ ही आप एक यहाँ प्लांट देख रहे होंगे, ये भी, ये भी छोटे ही है, तो इसको भी ग्रो नहीं मिल पा रहा है, तो इसको अभी भी हम Repoting करते हैं। तो एक ये है, इस पौधे में भी, भी मैं ट्रांसफ़र करूँगा। ये जो बड़े हैं तो इनको भी मैं गमलों में शिफ्ट कर दूँगा, क्योंकि ये इसमें देखिए मिर्चे के पौधे आ रहे हैं, तो इसमें मिर्चे के पौधे को ही मैं रहने दूंगा। बाकी ये जो फूल के पौधे हैं इनको मैं गमलों में शिफ्ट करता हूँ। तो चलिए Repoting की प्रक्रिया हम लोग शुरू करते हैं।
दोस्तों देखिए, यहाँ मैंने ये गमले ले लिए हैं बड़े साइज़ के। ये लगभग पंद्रह इंच के गमले हैं, आप देख भी सकते हैं, बारह या पंद्रह इंच के हैं। साथ में यहाँ मैंने मट्टी ले रखी है। तो पहले मैं मट्टी को तैयार करता हूँ, इसमें दिखाता हूँ आपको। तो दोस्तों जैसे जानते हैं कि हम सभी की मट्टी को हमको कैसे तैयार करना है, लेकिन आपको फिर से मैं दिखा देता हूँ। इसमें सबसे पहले हमने डाल दिया है ये जैविक खाद है या बर्नी कंपोस्ट आप कर सकते हैं, ये डाल देंगे। साथ में इसमें हम नीम की खल्ली, नीम की खल्ली इसलिए डालते हैं क्योंकि इससे जो कीड़े हैं मट्टी में हो सकते हैं, बहुत सारे कीड़े होते हैं दिम्मा को या इस टाइप के, तो ये ना लगे, क्योंकि मट्टी मेरे ज़्यादा है। और देखिए यहाँ मौसम भी पूरा साथ दे रहा है। साथ में मैं इसमें फंगिसाइड भी मिला दूंगा। फंगिसाइड का नियम तो ये है कि इसको 20 लीटर पानी में डाल के घोल के रूप में डालना है, लेकिन मैं इस मिट्टी में डायरेक्ट मिला दे रहा हूँ क्योंकि जब पौधे में कोई फंगस लगा हो वो सही हो जाए। साथ में थोड़ा सा मैं जैविक खाद और मिला दूंगा, जिससे मेरी मट्टी तो ऑलरेडी मेरी उर्वरक है, क्योंकि इसमें मैं ज़मीन में लगा हुआ था तो ऑलरेडी मैं इसमें बहुत सी चीज़ें मिला रखा था। बाद में मैं इसे ऊपर से भी मिला दूंगा। अब इसे अच्छे से मैं मिला के फिर अपने गमलों में भरता हूँ। देखिए पहले मैं इसके निकाल लेता हूँ। आप देख सकते हैं इसमें कितने सारे रूट आ गए हैं। तो इस मट्टी को हम झाड़ लेते हैं क्योंकि ये ग्रो नहीं करने देंगे प्लांट को, इसीलिए मैंने इसको चेंज किया है। तो इसकी मट्टी को निकाल लेते हैं, फिर हम दूसरे गमले में से शिफ्ट करते हैं। तो मट्टी हम धीरे से निकाल लेंगे कि रूट मेरे डैमेज ना हो। मट्टी को नहीं निकालना है, कुछ मट्टी रहने भी देना है। तो सबसे पहले हम थोड़ा गमले में अपने जो मट्टी तैयार किए हैं उसको मैंने थोड़ा हिस्सा में भर लेता हूँ। नीचे आप लोग सभी जानते ही हैं कि हमको क्या करके रखना है, क्योंकि नीचे एक ईंटा लगाना है और जो घास वो है उसको आप बीन के निकालते भी रहें।
घास नहीं है। इसमें तो घास होता ही नहीं है।
देखिए इसमें मैंने आधे गमले में मट्टी भर ली है और इसी तरह इसको मैं अब लगा दूंगा। इसमें बाकी भी मट्टी फिर हम अच्छे से पौधे में फिलअप कर देंगे। तो आज का वीडियो हमारा Repoting का ही का है। तो आज मैं ज़्यादातर जो मेरे पौधे थे, गमले थे, वो छोटे साइज़ के गमलों में थे, तो उनको मैं बड़े साइज़ के गमलों में शिफ्ट कर रहा हूँ। तो ये देखिए मेरा एक प्लांट तैयार हो गया। इसी तरह मैं दूसरे तीसरे को भी रेडी करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। इसके भी पॉट काफ़ी भर गए थे तो इसको भी मैं हटा दे रहा हूँ। आपको ये ध्यान देना है कि पूरी मट्टी मत हटाइएगा,
क्योंकि पूरे रूट यदि आप हटा देंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा प्लांट को। तो जो पुराने हैं वो चेंज हो जाएँगे। इसको भी मैं इसमें शिफ्ट कर दे रहा हूँ, क्योंकि यदि अच्छे से इनको हम खाद, इनके डोज जो देंगे हम लोग, जो हम लोग खाना खाते हैं, उनके लिए मट्टी ही मेन होता है। आप देख भी रहे हैं कितने सारे रूट थे, कुछ रूट को आप हटा सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, भगवान भी मेरा साथ दे रहे हैं प्लांट में। और जो मैं कहा था ना, देखिए प्लांट में कितने रूफ आ गए हैं, तो इसको भी हम आराम से देखिए निकल जाएंगे। ये मैंने यहाँ से भी निकाल दिया, देखिए इसके रूट भी नीचे तक पहुंच गए थे, आप देख रहे हैं। तो ये गमले के पौधों को रोक देते हैं, मैं बार बार यही बता रहा हूँ। तो आप लोग समय समय पे जरूर मट्टी इनकी चेंज कर दिया करिए Repoting करके, जिससे पौधे बहुत अच्छे ग्रो करेंगे। तो इसको भी हम शिफ्ट करते हैं। देखिए एकदम पॉट कहाँ तक आ गया, मतलब हर तरफ से आप देख सकते हैं कि मट्टी गायब हो चुकी है और नीचे तक आ गए, इसीलिए इसका ग्रो रुक गया है। तो इसको भी हम लोग चेंज करते हैं। क्रोटान का ये दूसरी वैरायटी जो मैंने आपको दिखाया था, तो चलिए इसको भी चेंज करते हैं। साथ में देखिए एक इस क्रोटान में मिर्चे का भी पेड़ लगा है, साथ में देखिए एक मिर्चे का भी पौधा है, तो इसको भी मैं शिफ्ट कर दूंगा उस छोटे वाले गमले में, कि जिससे इनका ग्रो आसानी से हो सके। तो इन सब निकल नहीं रहा है, तो इसके लिए हमको थोड़ा सा अपने खुरपी से जो हमारे होते हैं उसे धीरे धीरे हम ठोक दें, तो मट्टी हमारे जो देखिए नीचे से निकल रहा है। इसीलिए मैंने इन सबको आज Repoting के लिए सोचा है। तो इसको मैं अच्छे तरह तरीके से निकाल दूं। साथ में ये जो मेरे मिर्चे का पौधा है इसको भी मैं शिफ्ट कर दूंगा। तो दोस्तों देखिए ये कुछ मिर्चे के भी प्लांट मेरे लगे हुए हैं। तो जो गमले मैंने छोटे वाले खाली किए हैं तो उसमें अब मैं पेड़ मिर्चे के लगा देंगे। जैसे एक तो मैंने आपको दिखाया ही, उसी में देखिए एक ये भी है। तो यदि एक दो इसमें से मैं निकाल के लगा दूं तो इसमें से भी अच्छे से ग्रो कर जाएंगे। तो मैं इसमें से दो प्लांट मिर्चे का निकाल लेता हूँ, दो नहीं चार निकाल लेता हूँ।
हम्म।
तो इसमें से मैंने देखिए चार मिर्चे के प्लांट और निकाल लिए हैं और मैं चारों को एक साथ लगा दूंगा, अच्छे से ये ग्रो कर जाएंगे। क्योंकि कोई एक सूखता भी है तो कोई एक तो, तो रहेगा। देखिए मेरे बोलने से एक किनारे ही हो गए, तो इनको मैं किनारे कर देता हूँ। मेन है कि जब तक इस गमले से अलग करने का फ़ायदा ये है कि इसमें काफ़ी सारे हैं तो ये किनारे हो जाएंगे तो अच्छे से हमारा पौधा ग्रो करेगा। साथ में देखिए कुछ गलत भी प्लांट आ गए हैं, तो इसमें भी हम थोड़ा मट्टी और डाल देते हैं।
तो दोस्तों देखिए, इतने सारे गमलों का मैंने Repoting कर दिया, जिसमें से देखिए कुछ कचड़े ऐसे भी निकले हुए हैं और जो आपको मैंने दिखाया भी। तो आपके भी गमलों में समय समय पे Repoting की बहुत ज़रूरत होती है। तो अभी इन सब पौधों को मैं अभी छाया में रख दूंगा और साथ में अभी इसमें मैं पानी डालूंगा कि क्योंकि अभी तुरंत बदला हूँ गमला, तो उनको पानी भी चाहिए। साथ में थोड़ा सा अभी मैं इसमें जैविक खाद ऊपर से डाल दूंगा, जिससे पौधों को पूरा हेल्दी बने रहे। तो फिर दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। साथ ही आपको मैं एक चीज मैं ये बताना भूल गया, मैंने तीन गमलों में मिर्चें लगा दिए हैं हरे, तो मिर्चें भी मुझे खाने को मिलेंगे। किचन गार्डन के रूप में भी मैंने इसको तैयार कर दिया, जो छोटे वाले गमले मेरे खाली हुई और बाकी अभी दो गमले बचे हैं। तो किस जिस दिन मैं नर्सरी जाता हूँ वहाँ से फिर प्लांट लेके आऊँगा, तो उसका मैं वीडियो आपको बना के दिखाऊंगा। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you for watching friend.